भारत ने लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल पर चीन को टक्कर देने की अपनी तैयारियों को तेज कर दिया है चीन भारत के पूर्वोत्तर राज अरुनाचल प्रदेश को दक्षणी तिब्बत का हिस्सा मानते हुए अपना फर्जी दावा ठोकता रहा है चीन ने विस्तारवादी नीती के चलते हालिय वर्षों में सीमावर्ती इलाकों में अपनी गतिविधियां काफी बढ़ा दी है चीन की बढ़ती सक्रियता के चलते भारत ने भी अब बड़े पैमाने पर इससे निपटने की कवायत शुरू की है चीन अरुनाचल सीमा पर अकसर उकसावे भरी कारवाई कर हालाद भढ़काने की कोशिश करता रहा है समय समय पर भारतीय सेना भी चीनी चुनावती का मूद तोड जवाब देती रही है इसी सिलसले में खबर सामने आई है कि सेना ने अरुनाचल में अपनी कमर कसली है LAC के पास चिनूक हेलिकॉप्टर के साथ ही M777 अल्टरा लाइट हेविट्जर को भी तैनात किया गया है ऐसा दावा किया जा रहा है कि भारत LAC के पास अपनी जंगी काबिलियत को लगातार पैना कर रहा है हेवी लिफ्ट चिनूक लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल पर गेम चेंजर साबित हो रहा है चिनूक अधिक भार लेकर उडान भरने में सक्षम है चिनूक से M777, अल्ट्रा लाइट हैविडजर को भी चंद घंटों में अरोनाचल पहुचाया जा सकता है अरोनाचल प्रदेश में पिछले कुछ वर्चों में कई हैलिपैट्स बनाए गए है बताया जा रहा है कि इन हैलिपैट्स को चिनूक हेविवेट हैलिकॉप्टर के हिसाब से तैयार किया जा रहा है दहिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक अरोनाचल की सभी साथ घाटियों में चिनूक के अनुकूल हैलिपैट बनाए गए है साल 2020 से 2023 तक नौ हैलिपैट बनाए जा चुके हैं वहीं छे और का निर्मान चल रहा है इसके अलावा चीन की चालाकियों पर लगाम कसने के लिए सीमावर्ती इलाकों में सडके और एयर फैसिलिटी का विस्तार किया जा रहा है अरुनाचल प्रदेश में लगातार इंफ्रस्ट्रक्चर डेवलप किये जा रहे है हाल ही में बियारों के जवानों ने अरुनाचल के सेला पास में दो सुरंगों का सफलता पूरवक निर्मान किया इससे सेना के साथ ही आम लोगों का भी करीब तीन घंटे का सफर कम होगा ऐसा दावा है कि इन दोनों सुरंगों से जवानों की तवांग तक पहुँच बेहद आसान हो जाएगी तवांग में चीनी सैनिक अक्सर सीमा में आतिकर्मन कर भारत में घुसाते हैं साथ ही भारत सरकार ने सीमा से सटे इलाकों में बसे दुरगम गाओं तक सडकों का जाल बिछा कर दूरी पाटने का काम किया है साथ ही मौडल गाओं विक्सित कर इलाकों को सुविधा संपन बनाने की पहल की है इतना ही नहीं इलाके में बड़े पैमाने पर विकास परियोजनाय शुरू की गई है दरसल सीमावर्ती इलाकों तक कनेक्टिविटी बहतर होना सामरिक लिहाद से काफी एहम है इस से जरूरत पढ़ने पर सेना और सैनने साजो सामान बहुत कम समय में मोर्चों तक पहुचाए जा सकते हैं